नमस्कार दोस्तों, आज हम इस वीडियो में वीवो X60 वर्सस सामसंग गैलेक्सी एस सेवंटी टू का फुल डेप्ट कंपारिसन करने वाले हैं, इसके अलावा इसी कीमत में आने वाले दुसरे स्मार्टफोन की जानकारी भी आपको वीडियो के लास्ट में देंगे सबसे पहले बात करते हैं दोनों फोन के डाइमेंशन की दोनों फोन की लेंथ की बात करें तो, वीवो X60 में 6.28 इंच जब की गैलेक्सी एस 72 में 6.5 इंच की लेंथ मिलती है बात करें थिकनेस की तो, वीवो X60 में 0.29 इंच जब की गैलेक्सी एस 72 में 0.33 इंच की थिकनेस मिलती है जोकी वीवो X60 से ज्यादा है अब बात करते हैं वेट की तो, वीवो X60 में 176 ग्राम्स जब की गैलेक्सी एस 72 में 203 ग्राम्स का वेट देखने को मिलता है जोकी वीवो X60 से ज्यादा है तो चलिए अब हम डिस्प्ले को कंपेर करते हैं डिस्प्ले टाइप की बात करें तो, वीवो X60 में AMOLED जब की गैलेक्सी एस 72 में Super AMOLED की डिस्प्ले मिलती है डिस्प्ले टाइप की बात करें तो दोनों फोन में सेम ही वीवो X60 में 19.8 रेशियो 9 जब की गैलेक्सी एस 72 में 20 रेशियो 9 मिलता है Display Size की बात करे तो, Vivo X60 में 6.56 inches जबकी Galaxy Air 72 में 6.7 inches मिलती है Display Resolution, Vivo X60 में 1080 by 2376 और Galaxy Air 72 में 1080 by 2400 मिलता है Screen to Body Ratio, Vivo X60 में 86.8 प्रतिशत जबकी Galaxy Air 72 में 84.8 चे प्रतिशत मिलता है बात करे PPI Density की तो, Vivo X60 में 398 pixel प्रतिश जबकी Galaxy Air 72 में 393 pixel प्रतिश मिलती है अब देखते हैं Display के आन्य Features यानि विशेशताएं की जो की Mobile Phone का महत्वपून हिस्सा है अब बात करते हैं सब के पसंदीदा Features Camera की दोस्तों, सबसे पहले बात करें Man Camera की तो, Vivo X60 में 4 camera देखने को मिलता है जिसमें की Wide Angle Primary Camera, Ultra Wide Angle Camera, Depth Camera देखने को मिलता है और Galaxy Air 72 की बात करें तो इसमें भी हमें 4 camera देखने को मिलता है जिसमें की Wide Angle Primary Camera, Ultra Wide Angle Primary Camera, Depth Camera और आखिर में Macro Camera देखने को मिलता है बात करें Video Camera की तो, Vivo X60 में 9 different type के Features मिल जाते हैं और Galaxy Air 72 की बात करें तो उसमें 7 different type के Features मिल जाते हैं अब बात करें Front Camera यानि की Selfie Camera की तो, Vivo X60 में single camera देखने को मिलता है जिसमें की 7 different features मिलते हैं और Galaxy Air 72 में भी single camera देखने को मिलता है, जिसमें 6 different features मिलते हैं अई अब बात करते हैं hardware के बारे में जिसमें हम CPU, GPU, RAM की information देखते हैं hardware में सबसे पहेले CPU जो की speed के हिसाब से देखा जाये तो, phone में सबसे important part है उसकी details देखते हैं GPU की बात करें तो, Vivo X60 में Adreno 650 जबकी Galaxy Air 72 में Adreno 618 मिलता है चिप सेट की बात करें तो, Vivo X60 में Qualcomm Snapdragon 870 और Galaxy Air 72 में Qualcomm Snapdragon 720G मिलता है बात करें RAM की तो, Vivo X60 में 2 variant देखने को मिलता है, जिसमें 8GB 12GB की RAM मिलती है जबकी Galaxy Air 72 में एक ही variant देखने को मिलता है, जिसमें 8GB RAM मिल जाती है बात करें internal memory जिसको हम storage भी कहते हैं वो, Vivo X60 में 2 variant देखने को मिलता है जिसमें 128GB 256GB की storage मिलती है जबकी Galaxy Air 72 में एक ही variant देखने को मिलता है जिसमें 256GB storage मिल जाती है एक्सपांडबल मेमरी की बात करें तो, Vivo X60 में नहीं है जबकी Galaxy Air 72 में अप्टो 1TB है ओपरेटिंग सिस्टम दोनु फोन में Android V11 देखने को मिलती है बाटरी Vivo X60 में 4300mAh जबकी Galaxy Air 72 में 5000mAh देखने को मिलती है अई अब main feature को देखते हैं कलर्स की बात करें तो, Vivo X60 में 2 कलर्स जबकी Galaxy Air 72 में 4 कलर्स ओप्शन मिलते है सब information देखने के बाद बात करें प्राइस की तो, Vivo X60 में 2 variant देखने को मिलते है जिसमें की 8GB RAM 128GB स्टोरेज के साथ 37,990 रूपीज 12GB RAM 256GB स्टोरेज के साथ 41,990 रूपीज में मिलता है और बात करें Galaxy Air 72 की तो उसमें एक ही variant मिलता है जो की 8GB RAM 256GB स्टोरेज के साथ 38,099 रूपीज में मिलता है दोस्तों अब बात करते हैं प्रांज और कॉन्स यानि की फाइदे और नुकसान की तो Vivo X60 में 9 फाइदे और 2 नुकसान देखने को मिलता है जबकि बात करें Samsung Galaxy Air 72 की तो उसमें 6 फाइदे और 1 नुकसान देखने को मिलता है फाइनली बात करें है रिजल्ट की तो डिस्प्ले में Galaxy Air 72 आगे है में कैमरा में Galaxy Air 72 आगे है फ्रंट सेल्फी कैमरा में दोनों फोन सेम ही है परफॉर्मेंस में Vivo X60 आगे है दोस्तों अब हम सेम प्राइस में आने वाले दूसरे फोन को भी देख लेते हैं पहले कॉम्पिटिटर फोन की बात करें तो उसमें वन प्लस नाइन है जो की 49,999 रुपे में मिलता है दूसरा Vivo X60 है जो की 37,980 रुपे में मिलता है तीसरा Vivo X60 Pro है जो की 49,990 रुपे में मिलता है और लास्ट कॉंपिटिटर फोन की बात करें तो उसमें वीवो X60 Pro Plus है जो की 79,990 रुपीज में मिलता है और ये सारे फोन की डिटेल्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है ये आपके किसी भी काम में आया है तो प्लीज लाइक करना मत भूलना